जय हिंद, Airee Classes में आप सभी का स्वागत है। एक लंबे ब्रेक के बाद अभी हम लोग दोबारा से पेपर प्रैक्टिस का स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आज मैं जो पेपर कराने जा रहा हूँ वो है CDSE का 2021 का जो सेकंड हुआ था ना हाल ही में, तो इसी संडे को हुआ था। तो उसका आज जो हम लोग पोर्शन देखेंगे कि वो अर्थमेटिक का जो पोर्शन है ना उसको देखेंगे। उसमें 30 से 35 क्वेश्चन आ रखे हैं, तो किस अप्रोच से हमें वो क्वेश्चन अटैम्प्ट करने थे, ठीक। हो सक पेपर जो था वो थोड़ा सा मॉडरेट था, मतलब बहुत ज़्यादा सिंपल भी नहीं था और बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं था। तो जब हम लोग क्वेश्चन करेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि जो पेपर टोटली डिपेंड था कि आपने प्रैक्टिस कितनी कर रखी है। अगर आपने ज़्यादा प्रैक्टिस कर रखी थी तो आप 60-70 क्वेश्चन कर सकते थे, अगर आपने कम प्रैक्टिस कर रखी है तो फिर आप 40-45 में भी रुक सकते थे, ठीक है। तो टोटली प्रैक्टिस का खेल था इसमें। तो देखते हैं हम लोग जिस जो भी क्वेश्चन अर्थमेटिक तीन सेट में मैं इसको कोशिश करूँगा कि पूरा कर दूँ पूरा, ठीक है। जो पेपर है ना तीन सेट में, तो आज हम लोग अर्थमेटिक का देखते हैं, कल फिर एडवांस, क्योंकि एडवांस में ज़्यादा थे तो 60 से पैंसठ क्वेश्चन थे, तो दो अलग अलग वीडियो वीडियोज़ में उसको क्या करेंगे कवर कर लेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो मैं <coughs> लास्ट से स्टार्ट कर रहा हूँ। इसमें एक क्वेश्चन दे रखा था जो आया हुआ है, वो लिखा हुआ है कि थ्री एन माइनस एक व्यक्ति है, टू एन प्लस वन दिन में एक्स काम करते हैं। मतलब वो जो मिक्स चेन रूल था ना, मिक्स प्रपोर्शन वाला, उसका क्वेश्चन है ये, बराबर थ्री एन प्लस एक व्यक्ति फोर एन माइनस तीन दिन में वाई काम करता है। आगे इसने दे रखा है एक्स रेशियो वाई बराबर सिक्स रेशियो इलेवन। तो हमें एन की वैल्यू निकालनी है। जो ऑप्शन दे रखे हैं सिक्स सेवन एट नाइन, क्योंकि ऑप्शन से ज़्यादा जल्दी होगा, अदरवाइज ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी। कुछ भी नहीं कर रहे हैं, एक्स की जगह रख देना था आपको छः और वाई की जगह रख देना था इलेवन, और उसके बाद तुरंत से एन की जगह वैल्यू रख के चेक करोगे। देखो छः रखोगे, छः तिया अठारह में से एक जाएगा सत्रह, छः दूनी बारह और एक तेरह, छः तिया अठारह, ये तो कटने वाला है नहीं। हमें तो दोनों को क्या करना पड़ेगा, बराबर लाना पड़ेगा ना। तो आप देखोगे कि ये कट ही नहीं रहा, तो इसका मतलब ये तो छः तो आंसर नहीं हो सकता, ठीक। तो सात रखो, सात रखोगे, देखो सात या इक्कीस में से एक घटा बीस, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, सात या इक्कीस और एक बाईस, सात चौके अट्ठाईस में से तीन गया पच्चीस। अब आप देखोगे कि ग्यारह से ये दो बार कट जा रहा है, और तीन से देखो तीन दूनी छः, तीन पंचे पंद्रह, और दो से कितनी बार कट गया दस। अब आप देखोगे दस गुणा पाँच पचास, पच्चीस गुणा दो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही था इसका, बी, ठीक है। डायरेक्टली सॉल्व हो जाता, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा इसका, सही हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो उसने बोल रखा है तीन संख्याएँ हैं जिनका रेशियो कि, किस रेशियो में, two ratio three ratio five के स्क्वायर का सम, के स्क्वायर का सम मतलब टू का स्क्वायर कितना, फोर प्लस नाइन प्लस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर का सम। मैं बोलता हूँ कि ये टू एक्स थ्री एक्स, क्योंकि अगर एक्स नहीं लिखूंगा तो आप इसमें थोड़ा सा गड़बड़ कर लोगे, तो मैंने ये मान लिया two x three x and five x ना, तो एक्स स्क्वायर कॉमन लेके बाहर आ जाएगा। तो ये आ जा रहा था हमारे पास वन थ्री सिक्स एट, ठीक। तो नौ और चार कितना तेरह और पच्चीस कितना हो जाएगा फिर thirty eight, x cube x square कितने के बराबर वन थ्री सिक्स एट। तो कितनी बार कट जाएगा, अब ये देखो दो से उन्नीस बार, दो से कितनी बार, दो छक्के बारह, दो अट्ठे सोलह और दो चौके आठ, ठीक है। तो देखो उन्नीस तिया सत्तावन, बचेगा कितना, आ, सात तीन दस, चौरानबे, तो एक सौ चौदह, तो छः बार। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स स्क्वायर की वैल्यू छत्तीस आ गई, तो x की वैल्यू आ जाएगी कितना छः, ठीक है, क्लियर है। x की वैल्यू कितना आ जाएगा छः। जब x की वैल्यू छः आ जा रही है तो हमें तो इनका क्या पूछा था, सम पूछा था ना, तो तीन दो पाँच और पाँच दस, तो दस एक्स बराबर किसके बराबर हो जाएगा फिर छः गुणा दस, तो किसके बराबर आ जाता है ये साठ के, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन का आंसर कितना हो जाता है साठ। अब आगे बढ़ जाते हैं, तीसरे पर आते हैं। तीसरा क्वेश्चन इसने बोल रखा है, ये अच्छा क्वेश्चन था, ठीक। Two A B minus B square upon six A square minus A B बराबर वन अपॉन सिक्स, ये रेशियो में दे रखा है, मैंने इसको तोड़ दिया। तो हमसे पूछा है A plus B upon A minus B क्या होगा, ठीक है। तो कुछ भी नहीं करना है, सीधे सीधे क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स टू जा twelve A B minus six B square बराबर six A square minus A B, clear है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, इस ए स्क्वायर को इधर, ए बी को इधर लेके आते हैं, बी स्क्वायर को इधर लेके जाते हैं, तो ये थर्टीन ए बी बराबर, अगर ये देखो माइनस का प्लस हो जाएगा तो सिक्स कॉमन लेंगे तो A square plus B square होगा कि नहीं होगा। <coughs> तो अब देखो मैं क्या करने वाला हूँ, सिक्स को यहाँ भेज दो और ए बी को यहाँ भेज दो, तो आपके पास आ जाएगा ये थर्टीन अपॉन सिक्स किसके बराबर, A square plus B square upon A B, आएगा कि नहीं। बस अब क्या करना है, कंपोनेंटो एंड डिविडेंटो लगा दो इसमें। कैसे, पहले हमें देखो A plus B A minus B चाहिए ना, तो स्क्वायर बनाना पड़ेगा। तो स्क्वायर बनाने के लिए A square plus B square तो है, जब इसको ऐड करेंगे ना तो टू ए बी चाहिए हमें। तो हम क्या करें, टू से यहाँ भी इंटू करते हैं और टू से यहाँ भी, तो ये अपॉन में बारह हो जाएगा ना। तो बारह पहले ऐड करेंगे, ट्वेल्व को न्यूमिनेटर के साथ ऐड करो और फिर ट्वेल्व को न्यूमिनेटर के साथ डिनोमिनेटर में क्या कर दो, माइनस। यही तो होता है कंपोनेंट सी एंड डी, ठीक है। तो लगा दो फिर तेरह धन बारह कितना हो जाएगा पच्चीस, तेरह में से बारह घटेगा एक, ये प्लस टू ए बी हो जाएगा तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और ये आ जाएगा ए अपॉन में माइनस टू ए बी होगा तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर। अब आप देखोगे यहाँ से A plus B upon A minus B बराबर प्लस माइनस कितना आ जाएगा पाँच बटे एक, या फिर प्लस माइनस पाँच, इसका क्या हो जाएगा आंसर।
क्लियर है? ठीक, थोड़ा सा ऊपर से लिखना पड़ेगा, ये समझ आ जाएगा। चलो अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये भी अच्छा क्वेश्चन था सब। ये क्वेश्चन है नंबर सिस्टम का, उसने दे रखा है देखो वन की पावर फिफ्टी इंटू टू की power forty nine into three की power forty eight into up to so on fifty की पावर वन, ठीक है। तो हमें नंबर ऑफ जीरोस पूछने हैं, ठीक, पूछे गए इसमें। तो फैक्टर थ्योरम का क्वेश्चन है। हम देखो नंबर ऑफ जीरोस के लिए क्या देखते हैं भाई, जीरोस तब जब दो number two and five multiply होगा एक तो एक ज़ीरो देता है ना। तो यहाँ पे टू की तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, टू तो ज़्यादा, हमें कौन सा टर्म लेके आना है जो कम बार रिपीट होगा। तो टू तो यहाँ पे है, फोर में भी आएगा, सिक्स में भी आएगा, एट में भी आएगा, लेकिन फाइव कहाँ कहाँ पे आएगा, एक फाइव में आएगा, फिर टेन में आएगा, फिर फिफ्टीन में, फिर ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी फाइव, फिर थर्टी, इसी तरीके से तो आएगा। बट एक चीज़ गौर करना कि जैसे ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी में यहाँ पे पाँच के दो दो फैक्टर बनते हैं, मतलब ये फाइव का स्क्वायर बनेगा ट्वेंटी फाइव और ये फाइव के स्क्वायर इंटू टू, मतलब यहाँ पे भी फाइव का स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपको देखनी है। तो अब आपको क्या करना था, जैसे देखो वन की पावर फाइव है, टू की पावर थ्री, तो यहाँ पे अब मैं इसको थोड़ा सा लिखता हूँ, फाइव की पावर कितना आएगा, देखो फाइव की पावर आएगा फोर्टी सिक्स आएगा कि नहीं, देखो थ्री की पावर फोर्टी एट हुआ, फोर की पावर फोर्टी सेवन, तो फाइव की पावर फोर्टी सिक्स होगा। अब देखो into ten to the power minus five करोगे, माइनस फाइव करोगे तो फोर्टी वन इंटू अब टेन के बाद क्या आएगा, फिफ्टीन की पावर फिर माइनस करोगे तो थर्टी सिक्स इंटू ट्वेंटी की power thirty one into twenty five की पावर ट्वेंटी सिक्स इंटू ये अप टू सेवन कहाँ तक जाएगा, इंटू फिफ्टी की पावर वन तक जाएगा कि नहीं जाएगा। अब आपको क्या पेयर देखो, अब क्या पेयर बन रहा है, एक चीज़ ये ध्यान देना कि पच्चीस दो बार है तो एक छब्बीस यहाँ से लेके आना पड़ेगा, एक दो बार है तो एक को यहाँ से लेके आना पड़ेगा, बात आ जाएगी समझ। तो हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग सीधे सीधे इसका सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने के लिए देखो एन हमारे पास एस एन इक्वल्स टू क्या होता है, ये ए पी बन रही है ना, गैप कितने का आ रहा है, पाँच पाँच का ही तो गैप आ रहा है, पाँच पाँच का गैप आ रहा है, तो मैं ए प्लस एल करके डायरेक्ट लगा देता हूँ। तो एन बाई टू इंटू करते हैं ए प्लस एल, तो एन बाई टू का एन तो कितनी बार आए, कितने टर्म्स होंगे इसमें, दस, तो दस बट्टे दो, दस बट्टे दो इंटू ए कितना हो जाएगा, फिर ए फर्स्ट टर्म फोर्टी सिक्स और लास्ट टर्म कितना हो जाएगा वन, आएगा कि नहीं, तो ये पाँच बार जाएगा, तो पाँच गुणा फोर्टी सेवन, तो सात पंचे पैंतीस, सात चौके अट्ठाईस, उनतीस तीस इकतीस, इतना ही आ रहा है क्या, नहीं उल्टा गुणा कर दिया ना, पाँच सते पैंतीस, पाँच चौके बीस और तीन कितना हो जाएगा तेईस। अब किसको ऐड करना है, एक ये छब्बीस रह गया और एक ये एक जो एडिशनल आएगा, तो आप देखोगे सात और पाँच बारह, तीन और तीन छः, दो का दो, तो ये इसका क्या आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी नहीं बोलूँगा, थोड़ा सा यहाँ पे कंसेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए था कि जो 25 की पावर है तो 25 को हम लोग क्या लिख सकते थे यहाँ पे देखो 5 की पावर 26 इंटू फाइव की पावर 26, एक ट्वेंटी सिक्स तो हमने यहाँ पे एपी में लगा दिया होगा, बट एक ट्वेंटी सिक्स रह गया, जैसे यहाँ पे वन लिया तो एक वन यहाँ पे रह गया था, तो लास्ट में उन दोनों को भी क्या कर दिया, ऐड कर दिया, तो नंबर ऑफ जीरोस आ जाएंगे, ठीक है। तो टू सिक्सटी टू इसका क्या था, आंसर था। चलो एक अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फिर। कैलकुलेटिव नहीं है बिल्कुल भी, थोड़ा सा समझाने में टाइम लगेगा, ठीक है। तो इसने बोल रखा है, देखो अगला क्वेश्चन, फाइव पेंसिल है, सिक्स नोटबुक है, प्लस सेवन इरेजर्स का जो प्राइस है बोल रहा है वो टू फिफ्टी है। आगे उसने बोल रखा है कि six pencils plus four notebook plus two eraser का जो प्राइस है वो है वन एटी। तो हमसे पूछा है two notebook plus four eraser. तो देखो आपके पास दो इक्वेशन और तीन वेरिएबल है, दो इक्वेशन है तीन वेरिएबल है, इंडिविजुअली आप नहीं निकाल सकते कि अगर आप ये सोचो कि यार एक नोटबुक और एक इरेजर निकालो तो कभी नहीं निकल सकता एक एक का प्राइस है ना। बट जब आपको ये पूछा है और ऑप्शन में तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो हमारे पास एक ही पॉसिबिलिटी कि हम जो हमारे पास नहीं है ना, क्या पेन, यहाँ पे पेन नहीं है ना, तो पेन को क्या कर दो, एलिमिनेट कर दो। पेन को एलिमिनेट करने का मतलब इन दोनों को बराबर कर दो और माइनस कर दो। तो बराबर करने वाले करने के लिए मुझे ऊपर को छः से और अपॉन वाले को किससे गुणा करना पड़ेगा, पाँच से। जब ऊपर छः से गुणा करोगे तो देखो कितना आ जाएगा फिर, छः पंचे तीस और पाँच छक्के तीस, तो माइनस से कैंसिल हो जाएगा ना, तो थर्टी सिक्स एन और पाँच से पाँच चौके बीस एन, और यहाँ से छः सत्ते फोर्टी टू इरेजर और पाँच से टेन इरेजर, यहाँ से वैल्यू पच्चीस गुणा छः एक सौ पचास, डेढ़ सौ आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा नौ सौ, ठीक है। तो अब जब आप डिफरेंस निकालोगे तो यहाँ पे कितना आएगा सिक्सटीन प्लस यहाँ पे डिफरेंस कितना आएगा थर्टी टू और यहाँ से डिफरेंस आ जाएगा छः सौ। तो बस आपको <coughs> कुछ नहीं करना है, किससे डिवाइड कर देना है, क्योंकि हमें टू और फोर चाहिए था ना, तो आठ से, तो आठ से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा देख लो, आठ से आठ दूनी सोलह प्लस आठ चौके बत्तीस बराबर आठ से कितनी बार चले जाएगा फिर ये आठ सत्ते छप्पन, आठ पंचे चालीस इज़ द आंसर. तो यही पूछा गया था, तो ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, होगा कि नहीं। चलो अब अगला देख लेते हैं सेवेंटी वाला, ये भी एपी वाला ही क्वेश्चन था। इसने बोल रखा है भाई पिछले वर्ष की तुलना में हर साल जो उसका सेविंग है वो हज़ार रुपये क्या होता जाता है, बढ़ते जाता है। तो उसमें पूछा गया कि अगर वो पहले साल 200 बचाता है तो अगले साल 2000 है ना, अगले साल कितना बचाएगा फिर 1000 बढ़ जाए अगले में, वर्ष की तुलना में बोल रहा है ना, ठीक है। अगले साल कितने हो जाएंगे उसके पास तीन हज़ार रुपये, अगले साल कितने हो जाएंगे फिर चार हज़ार रुपये, और ये बढ़ते जाएंगे इसी तरीके से। और बोल रहे हैं कि उसको कितने होने में सेवनटीन, एक दो तीन चार, एक लाख सत्तर हज़ार होने में उसको कितने साल लगेंगे, है ना, कितने साल में एक लाख सत्तर हज़ार हो जाएंगे। तो कुछ भी नहीं है, ये ए है आपके पास, ठीक है, कॉमन डिफरेंस जो आएगा वो आएगा हज़ार, ठीक। <coughs> तो फॉर्मूला क्या होता है, N by two into two A plus N minus one into D, होता है कि नहीं होता है, बराबर कितना होता है, ये सम होता है भाई एन नंबर्स का, एक दो तीन चार। तो आप क्या करोगे, वैल्यू रख देते हैं भाई N by two, two into A, A कितना है दो हज़ार, तो दो गुणा दो हज़ार आ जाएगा आपके पास चार हज़ार plus N minus one, D कितना हो जाएगा भाई हज़ार, हज़ार हो जाएगा कि नहीं, बराबर कितना वन लाख सेवेंटी थाउजेंड। तो आप देखोगे मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ भाई, तीन जीरो से कॉमन लेके तीन जीरो काट दिए, इससे इधर गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा थर्टी फोर, तीन सौ चालीस। अब आपके पास क्या है, एन इंटू फोर, देखो एन माइनस वन ही तो बचेगा ना, तो फोर माइनस वन कितना थ्री, तो एन प्लस थ्री बच जाएगा। ये किसके बराबर है, थ्री फोर्टी के बराबर। अब आप देखोगे एन को क्या रखें कि ये थ्री फोर्टी हो जाए, तो ये सत्रह, सत्रह और तीन बीस, तो सत्रह दूनी चौंतीस, दिख रहा है नहीं यहाँ पे, ठीक है, ठीक। तो एन को कितना रखना पड़ेगा सत्रह, सत्रह धन तीन बीस, सत्रह दूनी चौंतीस, तो आंसर कितना हो जाएगा, एन की वैल्यू जो आएगी वो आ जाएगी सत्रह साल, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसने बोल रखा है कि एक व्यक्ति, हाँ, वन थर्ड साठ किलोमीटर पर और साठ पचास और देखो वन थर्ड और one half, one by two और वन बाई थ्री, तो एलसीएम कितना आएगा, मैं बोलता हूँ कि सिक्स डी टोटल डिस्टेंस है। तो पहली कंडीशन इसने बोल रखी है कि भाई टू डी चलेगा, वन थर्ड टू डी चलेगा, फिर टू डी चलेगा, किस स्पीड से, साठ की स्पीड से, पचास और चालीस, साठ पचास और चालीस की। तो भाई टोटल टाइम, क्योंकि टाइम इक्वल्स टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो टाइम यहाँ पे पहले वाली कंडीशन में उसको टोटल ये टाइम लगेगा माइनस, अब देखो एक्चुअली में जो भी माइनस होगा, क्योंकि डिफरेंस दे रखा है चार मिनट ज़्यादा लगते हैं, मतलब बाद वाला पहले आना चाहिए, कोई बात नहीं हम इसको ऐसे लिख देते हैं क्योंकि इधर जगह दिख तो रहा होगा यहाँ पे भी, चलो यहीं पे लिख लो। आधा कितना हुआ सिक्स डी अगर टोटल डिस्टेंस है तो थ्री डी किस स्पीड से चल रहा था वो साठ की, माइनस थ्री डी किस स्पीड से, आधी साठ की और आधी चालीस। इन दोनों का जो डिफरेंस है ना वो बोल रहा है कि चार मिनट है, क्योंकि आपको किलोमीटर में आंसर निकालना है तो मीटर पर सेकंड नहीं, किलोमीटर पर आवर बनाना पड़ेगा, है कि नहीं, दिख रहा है यहाँ पे, दिख रहा है। बस अब इसको सॉल्व कर दो। आप क्या करोगे, सबसे पहले ज़ीरो ज़ीरो सब कॉमन लेके कैंसिल आउट कर दो। अब छः और मैं सबको साठ बना देता हूँ, ठीक है। साठ बनाने के लिए ये कितना हो जाएगा, फिर दस से गुणा करना पड़ेगा, थर्टी डी प्लस साठ बनाने के लिए पंद्रह तिया पैंतालीस डी प्लस है, ठीक है, माइनस यहाँ पे कितना आ जाएगा देखो, साठ बनाना है दस से तो ट्वेंटी डी प्लस साठ बनाना है तो किससे, बारह से, बारह पंचे बारह दूनी चौबीस डी प्लस साठ बनाना है पंद्रह दूनी तीस डी बराबर कितना आ जाएगा आपके पास देखो फोर अपॉन सिक्स इंटू जो अपॉन में एलसीएम हमने साठ लिया था ना, साठ बनाने का मतलब मैंने बट्टे में साठ लिया था तो इधर गुणा कर देते हैं, कितनी बार आ जाएगा, दस बार आ जाएगा। अब आप देखोगे ये हो रहा है सेवेंटी फाइव, ये हो रहा है सेवेंटी फोर, बीस तीस पचास और चौबीस, तो डी बराबर कितना आ जाएगा आपके पास फोर्टी। डी बराबर अगर फोर्टी है तो हमें कितना डी चाहिए, सिक्स डी, तो डी अगर फोर्टी है तो सिक्स डी कितना हो जाएगा, फोर्टी इंटू सिक्स, छः चौके चौबीस, दो सौ चालीस इसका क्या हो जाता है, आंसर हो जाता है। क्लियर है भाई? थोड़ा सा कैलकुलेटिव है नहीं, बस समझाने के लिए पूरा लिखना पड़ रहा है डी वी, ठीक है, अदरवाइज ऐसे सॉल्व हो जाएगा। आगे बढ़ जाएं फिर, चलो अगला देखते हैं। ये परसेंटेज का है क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन है ये, देख लो। उसने बोल रखा है कि एक व्यक्ति है, ठीक है, एक मेज़ और एक चेयर, तो एक टेबल है प्लस चेयर, दिख रहा है ये टेबल प्लस चेयर कितना, सात सौ पचास। अच्छा, उसने बोल रखा है चेयर को पाँच परसेंट प्रॉफिट पे बेचता है एंड टेबल को बेचता है बीस परसेंट प्रॉफिट पे, और ओवरऑल उसको सोलह परसेंट प्रॉफिट होता है। लगा दो एलिगेशन, होगा कि नहीं होगा? तो ग्यारह और चार पंद्रह का मतलब सात सौ पचास, एक का मतलब पचास, तो ग्यारह का मतलब कितना हो जाएगा पाँच सौ पचास, इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ जाए तो इसके बाद वाला क्वेश्चन देख लो, ये दोबारा से इसी तरीके से बनेगा। उसने बोल रखा है तीस दिन के लिए इस शर्त पे रखा जाता है कि उसको जब वो आता है तो पाँच सौ रुपये दिया जाएगा, काम पे रखा जा रहा है ना, और जिस दिन नहीं आता है तो सौ रुपये काट दो, और उस तरीके से उसको टोटल कितना मिल रहा है फिर ग्यारह चार सौ। तो इसका क्या निकाल दो, औसत निकाल दो। औसत कितना मिल रहा है उसको हर, हर दिन का औसतन है ना, हर दिन का कितना कमा रहा है फिर, तीन तिया नौ, तीन अठे चौबीस, तीन सौ अस्सी रुपये लगा दो एलिगेशन। ये माइनस हंड्रेड है, ठीक है, ये प्लस है और ये भी प्लस, तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है, तो ये चार सौ अस्सी हो जाएगा, और इसमें से इसको माइनस करोगे तो एक सौ बीस हो जाएगा। तो बारह से कितनी बार करता है, चार बार, तो चार और एक पाँच का मतलब आ, कितने दिन था, तीस दिन। ये तो डेज है ना, कितने दिन काम करता है वो, तो तीस दिन काम करता है। तो उसको पूछा गया था कि कितने दिन काम पर आया, तो पाँच सौ मिल रहे थे काम पर वाले दिन, तो एक का मतलब कितना आ जाएगा यहाँ से, पाँच छः के तीस, चार का मतलब कितना आ जाएगा चौबीस। क्लियर है ये बात, दिख रहा है कि नहीं? हाँ, एडजस्ट करो, थोड़ा सा नीचे वो हो जा रहे हैं। आगे बढ़े, देख लो अगला अच्छा क्वेश्चन था थोड़ा सा, देख लो, <clears throat> उसने बोल रखा है पी क्यू के अनुक्रमानुपाती है, पी प्रोपोर्शनल है क्यू के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर के, है। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ P into R square बरा upon Q equals to K, एक कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है। तो मैं ये मान लेता हूँ भाई, देखो ये K P one R one upon Q one बराबर है, के को हटा दो constant, P two R two का स्क्वायर अपॉन क्यू टू। अब इसने पूछा है पी वन अपॉन, देखो अभी क्वेश्चन में क्या बोलता है ना कि अगर वो क्यू में ट्वेंटी परसेंट क्या कर देता है, क्यू में बीस परसेंट वृद्धि होने पर क्यू को बीस परसेंट बढ़ा देता है। पहले तो बताओ बीस परसेंट होता है क्या है, बीस परसेंट होता है एक बट्टे पाँच होता है कि नहीं, मतलब क्यू को अपॉन में पाँच की वैल्यू बनानी है छः, कोई दिक्कत। अच्छा आर को बोल रहा है बीस परसेंट कम करना है, मतलब पी वन में कोई चेंज। अब देखो आर को बीस परसेंट कम करना है मतलब पाँच का चार करना है, तो पाँच यहाँ पे था चार हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर है तो दो बार गुणा करना पड़ेगा, बस आंसर आ गया, ठीक है। तो आप क्या करोगे, पाँच से पाँच कट जाएगा, दो बार तीन बार, है कि नहीं। तो आप देखोगे भाई P one upon P two, P one upon P two कितना आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा चार दूनी आठ बट्टे पाँच तिया पंद्रह। अब आप देखो पी वन आठ था, पी टू कितना बढ़ गया वो पूछा था ना, आठ से पंद्रह हो रहा है, मीन्स सात बट्टे आठ, आठ में कितना बढ़ रहा है सात। तो आपको पता है एक बट्टे आठ की वैल्यू कितनी होती है, साढ़े बारह होती है, तो साढ़े बारह परसेंट घटा दो तो eighty seven point five percent इसमें क्या हो रहा है, इंक्रीमेंट हो रहा है, तो आंसर हो जाएगा इसका पहला वाला। क्लियर है, दिखाई दे रहा है ना, हाँ ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन है, ये वैसे अलजेब्रा का हो सकता था, फॉर्मूला था इसमें, तो इसलिए मैंने इसको यहीं पे ही कराने को सोचा है। तो जैसे two x minus three y minus seven बराबर दे रखा है ज़ीरो, हमसे पूछा है एट एक्स का cube minus thirty six x square y plus fifty four x y square minus twenty seven y का क्यूब माइनस थ्री फोर्टी। कुछ भी नहीं है, देखो ये है two x minus three y seven के बराबर। अगर आप दोनों साइड क्यूब करोगे तो ये वाली वैल्यू आने वाली है, ये पूरी यहाँ तक, A cube plus B cube minus two into A B into A minus B, ये बनेगा, ठीक है। तो ये जब क्यूब करोगे तो कितना होता है अरे थ्री फोर थ्री, तो यहाँ पे इसका क्यूब आ जाएगा, देखो सॉल्व करोगे तो three four three minus three forty, answer आ जाएगा इसका तीन, बस कुछ भी नहीं था, ठीक है। आगे बढ़ जाए, चलो अगला क्वेश्चन है, उसने बोल रखा है शीला एक सूट दो दिन में, शीला एक सूट, एक सूट दो दिन में बनाती है, ठीक है, जबकि मीना एक, एक सूट को डेढ़ दिन में बनाती है। तो उसने बोल रखा है ती, तीस सूट सिलने में कितने दिन लगेंगे। इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा सा ना लैंग्वेज का लगा मुझे प्रॉब्लम, हो सकता है नहीं हो सकता है, ये आप बता लो, ठीक है। दो दिन में देखो, दो दिन में ये कितना एक सूट सिलती है, डेढ़ दिन में एक सूट। हमें क्या करना है ना, डेज बराबर करने होते हैं कभी भी, है ना, डेज बराबर करने होते हैं। तो मैं ये बोल सकता हूँ कि देखो ये दो दिन, इसका मतलब हो गया कि तीन बटे दो, तीन बटे दो दिन। तो इसका मतलब ये है कि ये दो दिन एक सूट सिलने में, तीन दिन एक सूट सिलने में लगाती है, ठीक है। तो मैं ये बोल सकता हूँ कि यार अगर इन दोनों का एलसीएम लें छः, तो ये छः दिन में कितने सूट ऊपर सिला, दो, और तीन से गुणा कर दिया ना, तो तीन, और इसको छः बनाने के लिए दो से गुणा कर दो, क्योंकि तीन दिन में दो सीट, दो सूट सिल पाती है, समझ लो। तो यहाँ से छः दिन में कितने सूट सिलेगी, चार। तो यहाँ से दोनों मिलके छः दिन में कितने, सात सूट। तो मेरे हिसाब से जो क्वेश्चन ये होना चाहिए आंसर के अकॉर्डिंग, तो छः, तीस दिन में कितने सूट सिलेंगे ये, तीस दिन में हम पाँच से गुणा कर देते हैं, तीस पाँच छः के तीस डेज में कितने दिन आ जाते, पैंतीस सूट आ जाते। तो आंसर होता पैंतीस। तो इस हिसाब से ये क्वेश्चन बनना चाहिए था, अदरवाइज ये क्वेश्चन मेरे से तो थोड़ा सा क्या हो रहा था, गड़बड़ हो रहा था, ठीक है। तो ये आंसर पैंतीस अगर आ रहा है तो शायद ये क्वेश्चन इस तरीके से बनना चाहिए था। चलो एक और क्वेश्चन है, देख लो। उसने बोल रखा है कोई धनराशि पाँच साल में, मतलब कंपाउंड इंटरेस्टेड है, ठीक है, तो पाँच साल में दो गुना हो जाता है, तो टू की पावर वन का मतलब पाँच साल, तो बोल रहे हैं चार गुना हो जाएगा, तो चार गुना टू की पावर फोर का फोर, सॉरी टू की पावर टू चार गुना होगा ना, दो गुना टू की पावर वन हो गया, चार गुना टू की पावर टू, तो वन का मतलब पाँच, तो दो का मतलब कितना हो जाएगा, दस। इस क्वेश्चन का आंसर था, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, देखो उसने बोल रखा है एक फ्रैक्शन है, भिन्न है, अंश और देखो मैं बोलता हूँ फ्रैक्शन है एक्स अपॉन वाई, इसने बोल रखा है एक्स प्लस वाई दस है। अगर मैं अंश में मतलब न्यूमिनेटर में तीन को बढ़ा देता हूँ और डिनोमिनेटर हर में एक को क्या कर देता हूँ, कम कर देता हूँ, तो फ्रैक्शन बन जाता है वन। हमसे पूछा है कि इनके जो नंबर्स है ना, भिन्न के अंश और हर का अंतर क्या होगा, तो कुछ भी नहीं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, डायरेक्ट ही आ जा रहा है ये, तो एक्स प्लस थ्री बराबर कितना हो जाएगा, वाई माइनस वन, तो एक्स माइनस वाई बराबर माइनस फोर, क्योंकि डिफरेंस पूछा है और डिफरेंस प्लस माइनस से कोई लेना देना नहीं है, आंसर आ जाएगा कितना, फोर, ठीक है। आगे बढ़ जाए, देखो अगला क्वेश्चन है, एवरेज का क्वेश्चन है, थोड़ा सा ही देख लो।
पिता जो फादर है वो चार बच्चों के एज के सम के बराबर है। मैंने बोला कि चार बच्चे, सन है ना जो बच्चे, उनके एज के सम के बराबर है। अब आप बताओ, इसने बोल रखा है कि 10 साल के बाद जो बाप है वो कितना टाइम से हो जाता है बच्चों का, 1.6 गुना उसका एज हो जाता है। तो 10 साल में पिता की एज जो बनेगी वो एफ फादर की अगर ये एज है ना तो प्लस टेन ही तो हो पाएगा, क्योंकि पिता की खुद 10 साल वो बड़ा होगा। बच्चों में लेकिन देखो चार बच्चे हैं ना, तो चार बच्चे जैसे मैं बोलता हूँ एक्स वाई जेड ए, ये चार बच्चे हैं तो ये भी दस साल बढ़ेगा, दस में ये भी दस साल, ये भी, सभी तो दस दस साल बढ़ेंगे, बढ़ेंगे कि नहीं। तो इसका मतलब यहाँ पे जो एज बनेगा, सब जो सम था उसमें कितना ऐड, ये फोर्टी फाइव नहीं है, ये सन है एस, तो उसमें कितना ऐड हो जाएगा, फिर उसमें ऐड हो जाएगा आपका चालीस, क्योंकि हर एक दस दस साल बढ़ेगा। उस कंडीशन में बोल रहा है कि फादर वन पॉइंट सिक्स टाइम्स हो जाता है, कितना, वन पॉइंट सिक्स टाइम्स। तो सॉल्व कर दो, एक दशमलव छः प्लस सोलह बराबर कितना हो जाएगा, फोर एस, फोर एस की जगह कितना लिख सकते हैं, एफ, तो मैं इसको एफ लिख देता हूँ, ठीक है, प्लस कितना फोर्टी। अब आप इसको इधर करो, इधर इसको इधर करो, तो पॉइंट सिक्स एफ किसके बराबर हो जाएगा फिर ट्वेंटी फोर के, तो छः से कितनी बार कट जाएगा ये चालीस बार, पॉइंट था तो जीरो लगा दिया, तो फादर कितने साल का हो जाएगा ये चालीस साल का, बस क्लियर है। आगे बढ़ जाए, देखो अब अगला क्वेश्चन है, इसने बोल रखा है स्थिर जल में वोट, वोट का जो स्पीड है ना वो बोल रहा है कि थर्टी किलोमीटर पर आवर है, ठीक है, साठ किलोमीटर जाना डाउन स्ट्रीम बोल देते हैं तो थर्टी प्लस, अगर मैं बोलता हूँ बोट करंट की जो स्पीड है एक्स किलोमीटर पर आवर है जो हमसे पूछी गई है ना, <coughs> तो डाउन स्ट्रीम के लिए ये स्पीड हो जाएगी, अप स्ट्रीम के लिए sixty upon thirty minus x होगा, होगा कि नहीं। और टोटल जो टाइम लग रहा है वो बोल रहा है कि नाइन बाई टू आवर्स लग रहा है। तो कुछ नहीं करना है, ऊपर का हम लोगों ने इधर कर दिया तो वन ट्वेंटी हो जाएगा, कॉमन लेके इधर भाग कर दिया। अब आप देखो ऑप्शन पे चले जाओ सीधी, है ना, अब इसको सॉल्व नहीं करना है, पाँच आठ दस और बारह। अब आप देखो कि इन दोनों में x की क्या वैल्यू रखूँ यहाँ से कि एलसीएम एक सौ बीस पहुँच जाए, या एलसीएम ना बोलूँ तो बोलूँ कि इन दोनों का मल्टीपल एक सौ बीस हो जाए। तो आप बोलोगे पाँच रखो पहले तो पैंतीस और पच्चीस तो एक सौ बीस नहीं आ सकता क्योंकि पैंतीस का मल्टीपल नहीं होता। थर्टी प्लस एट, थर्टी एट का मल्टीपल एक सौ बीस नहीं हो सकता। अब टेन रखो, थर्टी प्लस टेन फोर्टी और थर्टी माइनस टेन कितना हो जाएगा ट्वेंटी। तो इन दोनों का ही मल्टीपल वन ट्वेंटी होता है। देखो चार तिया बारह, दो छक्के बारह और छः और तीन नौ, सेटिस्फाई कर रहे हैं तो आंसर हो जाएगा कौन सा, दस। क्लियर है, आंसर हो जाएगा दस किलोमीटर पर आवर। आ जाएगी बात समझ। चलो अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। वो बोल रहे हैं कि जो दो अंकों की संख्या हम लोग बोलते हैं, ये इसी को ही तो बोलते हैं टू डिजिट नंबर।
उसने बोल रखे है डिजिट का सम, मतलब x प्लस वाई कितना है हमारे पास, नहीं मल्टीपल ना, x इंटू वाई कितना है एट है। यदि इंटरचेंज कर दिया जाए तो मतलब जो नंबर था हमारे पास टेन एक्स प्लस वाई को हम चेंज करके क्या कर देते हैं, टेन वाई प्लस एक्स कर देते हैं, ये बोलना चाह रहा हो। और इनका जो डिफरेंस होता है तो पहले से कितना कम हो जाता है, बोल रहा है वो तिरसठ। यह संख्या तिरसठ जोड़ा जाए, मतलब नहीं, अगर इसमें मैं 63 ऐड करता हूँ, मतलब इसमें अगर मैं 63 ऐड कर देता हूँ तो नंबर क्या हो जाता है टेन वाई प्लस एक्स। ये सिर्फ समझाने के लिए लिख रहा हूँ, अदरवाइज मैं एक्स माइनस वाई कितना, सात नम तिरसठ, सात आ जाएगा। फिर भी मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ। तो ये नंबर क्या हो गए, इंटरचेंज हो गया। आप अब इसको इधर, इसको इधर लेके आओ, या फिर इनको इधर शिफ्ट करो। जब इनको इधर शिफ्ट करोगे तो y माइनस एक्स आ जाएगा आपके पास कितना, देखो मैं इसे लिख देता हूँ सिक्सटी थ्री आएगा कि नहीं भाई, दस एक्स में से दस तो माइनस एक्स और नाइन एक्स और ten y minus y nine y, तो नाइन को कॉमन, नौ से कितनी बार, सात बार। अब देखोगे एक्स वाई आठ है और वाई माइनस एक्स कितना है हमारे पास, सात है। अब मल्टीप्लाई इसका फैक्टर करो, आठ गुणा एक, आठ में से एक गया तभी तो सात आया, तो हमें पूछा है सम कितना होगा, फिर आठ धन एक सम होगा कितना, नौ। ठीक है, आंसर आ जाएगा इसका नौ। ठीक है, नौ आंसर है। आगे बढ़ जाए, चलो समझ आ जाएगा, बहुत इजी क्वेश्चन थी, अर्थमेटिक में सिर्फ लगते हैं, जब प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिर तो लगना ही। ये एलसीएम का क्वेश्चन है, देखो बोल रहा है कि 20 मिनट, 30 मिनट और 35 मिनट में क्या करते हैं, एक चक्कर को पूरा करते हैं। तो बोल रहे हैं कि दोबारा से कब मिलेंगे। ऐसे क्वेश्चनों के लिए मैंने बोला था कि हमेशा क्या ले लेते हैं हम लोग, एलसीएम ले लेते हैं। तो आंसर आवर्स में तो 60 से भाग दे देंगे, एलसीएम 35, 5 इसमें आ गया तो पाँच छक्के तीस, छः और पाँच इसमें आ गया तो दो। ठीक है, एलसीएम हो गया ये इसका, बट्टे कितना कर देंगे 60, तो कितनी बार कट जाएगा ये 10 बार, दो से कितनी बार पाँच, पाँच से कितनी बार सेवन आवर्स, इसका क्या हो जाएगा आंसर। ठीक है, सेवन आवर्स के बाद ये एक साथ मिलेंगे। चलो अगला क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा दिमाग लगाना था। इसने बोल रखा है <coughs> पी और क्यू, मतलब दो प्राइम नंबर है ये, ठीक है, प्राइम नंबर्स है, इनका एलसीएम बोल रखा है कि डबल टू थ्री वन है। तो पूछा है P greater than A Q के, तो P माइनस क्यू क्या होगा, स्मॉल क्यू है, ठीक है, P माइनस क्यू क्या होगा, कुछ भी नहीं है ये क्वेश्चन। देखो कैसे करना था, अभी देखो प्राइम नंबर बोल रखा है तो एलसीएम इनका मल्टीपल होता है, एलसीएम क्या होगा, इनका मल्टीपल होगा, तो ये होगा P इंटू क्यू। इसका मतलब P और Q क्या होंगे, दोनों प्राइम नंबर होंगे, तो दो प्राइम नंबर का ये फैक्टर है। अब इसको आपको तोड़ना है तो प्राइम नंबर के लिए आप सेवन से चेक कर देंगे फिर, क्योंकि जो इनका गैप दे रखा है ना, गैप थोड़ा सा ज़्यादा दे रखा है, तो आप इसमें घबराने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, बहुत ज़्यादा पैनिक नहीं होना है इस क्वेश्चन के लिए, क्योंकि गैप ज़्यादा दे रखा है तो ये तीस पैंतीस के आसपास किसी न किसी से कम है ना, तीस पैंतीस से कम किसी न किसी से हंड्रेड परसेंट कट रहा होगा। तो आप या तो रूल पढ़ो, ठीक है, डिविजिबिलिटी रूल पढ़ लो, ठीक, प्राइम नंबर के लिए वो यहाँ पे काम आएंगे, या फिर आप छोटे नंबर को ऐसे ही भाग लगा के चेक कर लो। देखो सात से तो आराम से चेक कर सकते थे, सात से नहीं कट रहा, सात के बाद ग्यारह से चेक करो नहीं कट रहा, फिर तेरह से चेक करो, तेरह एकम तेरह बचेगा कितना नौ, तेरह सते इक्यानवे बचेगा दो, नहीं कट रहा तेरह से।
ठीक, तो तेरह के बाद सत्रह पे चले जाओ, सत्रह एकम सत्रह, सात पाँच बारह तीस, सत्तर तीन इक्यावन, दो इक्कीस, सत्रह से भी नहीं कट रहा। फिर हम हमारे पास आता है ट्वेंटी थ्री। अब आप बोलोगे ट्वेंटी थ्री का तो टेबल नहीं आता, टेबल नहीं आता, ठीक है, फिर आप क्या करो इसमें अपना रूल लगा लो, डिविजिबिलिटी रूल, सात तीन इक्कीस और दो तेईस, तो इंटू सेवन करके प्लस कर दो, इंटू सेवन करके प्लस कर दो, तो सात तीन दस, दो सौ तीस। अब ये तेईस से कट रहा है, इसका मतलब तेईस से कट रहा है, तो ट्वेंटी थ्री इंटू क्या होना चाहिए, अब आप देख लो ये बाईस इकतीस है ना, बाईस इकतीस है, तो ये तो लगभग तेईस सौ के पास ही है, तेईस सौ के पास ही है, तो इसका मतलब ये हंड्रेड के पास कोई प्राइम नंबर होगा तो वो क्या होगा, नाइन्टी सेवन, तो तीन सत्ते इक्कीस, यूनिट डिजिट भी मैच कर रहा है, आप वैसे गुणा भी कर सकते हो। तो इतना तो हमारे पास दिमाग होना चाहिए कि हम लोगों को अगर एक नंबर मिल गया तो दूसरा कौन सा हो सकता है। यूनिट डिजिट से भी चेक कर लो क्योंकि दोनों प्राइम नंबर है और किसके नज़दीक में है, सौ के। तो इन दोनों का डिफरेंस पूछा था, तो सात में से तीन गया चार, नौ में से दो गया सात, तो सेवेंटी फोर इस क्वेश्चन का आंसर था। ठीक है, ये तो आपको सोचना पड़ता, ठीक, तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इन क्वेश्चनों के लिए, तो प्रैक्टिस करने के बाद ये बहुत ईजी क्वेश्चन। आगे बढ़े, देखो अगला क्वेश्चन नंबर सिस्टम का क्वेश्चन है। उसने बोल रखा है एक्स एक नेगेटिव रियल नंबर है, मतलब ये हो गया फिर वास्तविक संख्या है, तो कौन सा सही नहीं हो सकता बोला था, नहीं हो सकता है। अब आप देखो इसने बोल रखा है कि पॉजिटिव है, पॉजिटिव को अगर आप नेगेटिव से इंटू करोगे तो आंसर नेगेटिव आएगा, और इसने बोल रखा है जीरो से बड़ा, क्या जीरो से बड़ा होता है नेगेटिव? नहीं, तो पहला गलत है, गलत है का मतलब पहला ऑप्शन सही है। दूसरा बोल रहा है एक्स स्क्वायर प्लस, हमेशा, हमेशा का मतलब किसी भी वैल्यू के लिए। अब आप देखो मैं, मैं कभी भी ऐसे क्वेश्चन जब आपको बोलूँगा ना करने के लिए, आप वैल्यू रख के चेक करो, माइनस वन रख दो, माइनस टू। अब आपने देखा भाई क्योंकि नेगेटिव इंटीजर जीरो से कम ही हो सकता है, सबसे छोटा माइनस वन ही होगा, तो माइनस वन रख के चेक करो तो वन का स्क्वायर माइनस वन ये जीरो से बड़ा नहीं होता, तो वन के लिए ये दूसरा भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो इसका मतलब दूसरा भी गलत सही है, <coughs> मतलब हमें सही नहीं है वाला देखना है, ठीक है, वो भी सही नहीं है मतलब वो सही है। अच्छा तीसरा बोल रखा है टू एक्स एक्स और माइनस एक्स, रखो जरा एक्स को माइनस वन, तो minus two minus one minus minus plus one, बिल्कुल सही है। सही है का मतलब गलत है, क्योंकि उसने बोल रखा है कि कौन सा सही नहीं है, बट ये सही है तो इसका मतलब ये गलत है। आपको ये देखना है कि यार तीसरा ऑप्शन किसमें नहीं है, तो तीसरा ऑप्शन दूसरे वाले में नहीं था तो आंसर बी सही हो जाएगा, ठीक है, तीसरे वाले में नहीं था तो आंसर बी सही हो जाएगा। अच्छा आगे बढ़ जाते हैं अगला, देखो ये भी चैन रूल का ही क्वेश्चन है, ठीक है, टाइम एंड वर्क में पढ़ाते हैं कई लोग, बट ये चैन रूल का क्वेश्चन है। और बीस आदमी दस दिन में काम के लिए लगाए गए, पाँच दिन काम करते हैं, उनको पता चलता है सिर्फ एक ही काम हो रखा है, एक चौथाई ना, एक चौथाई काम पूरा हो रखा है, टोटल काम चार था, टोटल काम चार था तो एक पूरा हो रखा है, तो बाकी तीन काम इनको करने हैं। कितने आदमी और लगाएं कि टाइम से पूरा हो जाए, क्योंकि टोटल दस दिन थे, पाँच दिन निकल गए, पाँच दिन और बचे। तो देखो भाई <clears throat> पाँच से पाँच साठ आदमी चाहिए, अब कितने आदमी, साठ आदमी चाहिए, बीस तो पहले से काम कर रहे थे, तो कितने एक्स्ट्रा आदमी चाहिए फिर, ए एक्स टी ए स्पेलिंग देखो यार तुम लोग, चालीस, कितने आदमी चाहिए, चालीस, बस।
आंसर हो जाता है इसका चालीस। अगला क्वेश्चन में भी थोड़ा सा मुझे गड़बड़ी लग रही है, ठीक है, हालांकि मैं तो अपने हिसाब से इसका आंसर जो मैं बता रहा हूँ, देखो एलसीएम प्लस एचसीएफ बराबर इसने बोल रखा है five thirty six, LCM minus HCF बराबर बोल रखा है टू नाइन्टी सिक्स। अभी आप देखो एलसीएम कभी भी क्या होता है ना, एचसीएफ इंटू समथिंग, ठीक है, एलसीएम हमेशा ये होता है, तो इसका मतलब इसमें दोनों में ही एचसीएफ क्या होता है, कॉमन आता है, HCF into something plus one, something minus one, HCF दोनों में। मैं क्या करूंगा, इसके फैक्टर करूंगा, तो दोनों में से आठ कॉमन आ रहा था, देखो आठ, आठ छः अड़चालीस, आठ सत्ते छप्पन, यहाँ से आठ तीन चौबीस, बचेगा कितना, पाँच आठ सत्ते छप्पन, मतलब आठ गुणा सैंतीस। तो आप, मैं ये बोलता कि यार एच सी एफ अगर आठ है, कितना एच सी एफ अगर आठ है, तो इसका मतलब ऑप्शन वाले जो होने चाहिए ना, जो इनका, इसका मतलब एच सी एफ अगर आठ है तो दोनों नंबर आठ से कट रहे होंगे। तो मैं ये तुक्का लगाता कि यार आठ से कौन कौन सा कट रहा है, तो आप देखोगे कि भाई चार सौ बीस आठ से नहीं कटता, ठीक है, चार सौ अस्सी कटता है, यह आंसर हो सकता था। आठ से कटता है नहीं, आठ से अड़चालीस चार नहीं कटेगा, ठीक है, पाँच जीरो छः, आठ छः अड़चालीस दो छब्बीस, तो मैं यही आंसर लगा देता, बट जब इसको आप सॉल्व करोगे ना तो ये आंसर गलत आ रहा है, मतलब ये क्वेश्चन ही गलत है, ठीक है। लेकिन अब तुक्का लगाने वाली बात है ना, थोड़ा सा दिमाग लगा के, अगर दिमाग लगा के तुक्का लगाओगे तो यही लगेगा, वरना ये क्वेश्चन भी थोड़ा सा क्या है, गलत ही है, मतलब मैं इसको सही नहीं बोलता, ठीक है। देखो थर्टी सेवन की पावर एक हज़ार को नौ से भाग दे दो, अरे दे दो भाग, नौ चौके छत्तीस, एक, एक की पावर एक हज़ार मतलब कितना बचेगा, एक, तो आंसर एक ही हो जाएगा। रिमाइंडर थ्योरम यही तो कहता है कि मतलब कितनी बार, अब डायरेक्ट नहीं कटेगा, मतलब एक आएगा। अभी इसको ऐसे ही रख देते, मैंने तो सिर्फ दिखाने के लिए बोला है, एक की पावर ये, तो अब एक को कितनी बार, तो आंसर तो एक ही आना है, ठीक है। <coughs> अगला क्वेश्चन, इसने बोल रखा है भाई twenty three minus four under root fifteen का, आ, देखो स्क्वायर रूट क्या होगा, स्क्वायर रूट क्या होगा मतलब मैंने आपको बताया रखा है ये A square plus B square बनाता है, ये माइनस टू ए बी बनाता है, हमें इसकी ज़रूरत ही नहीं है, खैर सोचना ही नहीं है, हमें बस ये देखना है कि A square plus B square किस में तेईस बन रहा है। तो आप पहला वाला ऑप्शन देखोगे under root six minus three root two, तो छः का वर्ग छः प्लस तीन तिया नौ दूनी अट्ठारह, आठ छः चौदह, चौबीस होता है, यह आंसर नहीं हो सकता। दूसरा seven minus three root five, तो सात सत्ते उनपचास, ये तो वैसे ही नहीं हो सकता। Root three minus two root five, तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, दो दूनी चार पंचे बीस, तो कितना आ जाएगा, स्क्वायर कर रहे हैं ना क्योंकि ए प्लस बी बनाता है, तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि इसका स्क्वायर करो क्योंकि A square plus B square ही बनाएगा ना, तो तीन और बीस कितना, तेईस, यही आंसर सही है। बाकी इसका तरीका तो है ही खैर, ठीक है। तो लेकिन ये ऐसे में था तो इसको ऐसे ही चेक करो, बस ऐसे ही करते हैं इसको चेक। आगे बढ़े, देखो अगला क्वेश्चन बोल रखा है prime factors two six three eight one के कौन कौन से हो सकते हैं। अगेन वही डिविजिबिलिटी रूल वाली बात आ गई, तो आप देख लेना इसको सेवनटीन से ट्राई करके देख लो, नहीं कट रहा होगा, ठीक है। तो पहला और दूसरा जो छोटे से स्टार्ट करो ना आप, इकतीस सैंतीस जाने की जरूरत नहीं है। वैसे थर्टीन से ट्राई करोगे, देखो थर्टीन से तो दिख ही रहा है, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस बचेगा कितना, क्योंकि तेरह तेरह उनचालीस होता है ना, बारह एक सौ इक्कीस, तेरह से भी नहीं कट रहा तो आंसर चौथा हो जाएगा। सोचना ही नहीं था, मतलब सेवनटीन से भाग लगाना तो आना ही चाहिए, अदरवाइज सेवनटीन का रूल क्या होता है, थ्री का रूल क्या होता है उसको पढ़ लेना, थर्टीन का रूल क्या होता है तो उससे भी ये बन जाएगा। बट अब इतना बड़ा एग्जाम दे रहे हो तो बनना चाहिए था ऐसा क्वेश्चन, है कि नहीं, तो कर लोगे। इसी तरीके से इसने बोल रखा है, देखो अगला, पांच क्रमागत पूर्णांकों को ऐसे ऐसे सभी अनुक्रमों को एकत्रित कीजिए जिनके गुणनफल उनके एक पूर्णांक के बराबर होता है। देखो गुणनफल बोल रहा है कि पांचों का अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ ना तो वो आना चाहिए उनमें से कोई एक नंबर, और वो इंटीजर है। अब एक नंबर कैसे है, क्या ये पॉसिबल है? आप खुद ही सोचो ना, one into two into three into four into five, अगर आप छोटे से भी स्टार्ट करते हो क्या इनको आपस में मल्टीप्लाई करके इनमें से ही कोई नंबर आ सकता है? नहीं। बट ये तभी हो सकता है कि जब मैं यहाँ पे क्या कर दूँ, एक ज़ीरो लगा दूँ। आप देखो इनको गुणा करोगे तो एक नंबर आएगा ज़ीरो और वो ज़ीरो ये वाला हो जाएगा, ठीक है। तो जब इधर जाएंगे तो अब वो तो पॉजिटिव इंटीजर नेगेटिव इंटीजर कुछ भी हो सकते हैं। तो मैं बोलता हूँ भाई minus one minus two minus three minus four, तो एक पेयर ये बन सकता है, दूसरा पेयर ये बन, मतलब ये वाला बन सकता है, तीसरा पेयर यहाँ से लेके माइनस टू से लेके प्लस टू तक बन सकता है, ऐसे बनेगा एक दो तीन चार पाँच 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 ये ना, हाँ, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक बन जाएगा। तो कहने का मतलब कितने पेयर बन जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, एक ये भी तो बनेगा जीरो से लेके चार तक का, तो कितने पेयर बन जाएंगे, एक पेयर यहाँ से यहाँ तक, दूसरा यहाँ से एक आगे, तीसरा एक आगे, चौथा एक आगे, पांचवा बिल्कुल ये। तो टोटल पांच पेयर इसके बन सकते थे जो ये सेटिस्फाई। और दूसरा बोल रहा है पी प्लस क्यू, तो पी क्या है, मैक्सिमम वैल्यू, लघुत्तम, और हाँ ये क्यू है और ये पी है, तो पी प्लस क्यू आपको पता है जीरो बटे दो का मीन कितना आएगा, जीरो एवरेज, माध्य मतलब वही, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा आंसर जीरो, तो इसका आंसर हो जाएगा जीरो। आगे बढ़ जाए भाई, चलो इसमें आप दो डी आई बचते हैं, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन सॉरी अर्थमेटिक में बाकी लगभग सब क्वेश्चन, अगर कोई छूट गया होगा तो माफ़ करना, लेकिन मैंने इस लगभग सभी क्वेश्चन आपको करा दिए। इसमें दो डी आई है जिसमें से मैं एक अभी करा देता हूँ, ठीक है, और एक करेंगे हम लोग बाद में, मतलब जब इसका अगला पार्ट आएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें ज़्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे मेरे ख्याल से। तो <clears throat> डी आई कर लेते हैं, <coughs> पाई चार्ट वाला कर लेते हैं, ठीक है। ये ट्वेंटी नाइनटीन है, चलो यार ट्वेंटी नाइनटीन, ठीक है, वन है, और ये ट्वेंटी ट्वेंटी है, ठीक। यहाँ पे बोल रहा है कि चार हज़ार लोग थे, मैं सिर्फ लिख रहा हूँ, यहाँ पे लिख बोल रहा है पाँच हज़ार लोग थे। तो पहला बोल रहा है कि दो हज़ार उन्नीस में दो श्रेणियाँ ऐसी जिसमें कुल संख्या समान रही है, दोनों में समान रही है, ऐसा ही तो बोल रहे हैं, दोनों में समान रही है। C, B plus C, B plus C. अब देखो पहले वाले में बी प्लस सी की जो वैल्यू है ना, बी प्लस सी सोलह है और दूसरे वाले में बी प्लस सी की इक्कीस है, तो सोलह चौके चौंसठ इक्कीस पंचे, कोई मैच, मैं यूनिट डिजिट देख रहा हूँ, मैं कोई सॉल्व नहीं कर रहा। यहाँ पे पाँच आ रहा है, यहाँ पे चार आ रहा है, तो पहला तो ऑप्शन गलत। दूसरा ई और ए का देखो, फिर ई और ए, ई और ए का मतलब फोर्टी सेवन परसेंट, सात चौके अट्ठाईस, आठ आना चाहिए। ई और ए, यहाँ पे ई और ए का मतलब सात दो नौ, नौ पंचे पैंतालीस, नहीं आ सकता।
ई और एफ का देखो फिर, ई और एफ में कितना आ जा रहा है, सात दो नौ, नौ चौके छत्तीस, ई और एफ सात और एक आठ, आठ पंच नहीं आ रहा फिर भी, ठीक है। अब लास्ट देखो सी और डी, तो सी और डी का कितना आ जा रहा है फिर, सी प्लस डी पच्चीस, और यहाँ से सी प्लस डी आ रहा है बीस। हाँ अब देखो पच्चीस चौके सौ और बीस पंचे सौ आ गया बराबर, तो इसका मतलब हज़ार हज़ार दोनों तरफ आ रहा है, तो आंसर डी वाला हो गया। ऐसे देखना था इसको, ठीक है। पूरा सॉल्व नहीं करना है, वैल्यू रखना है, ये नहीं करना है, यूनिट डिजिट देखो या फिर वैसे सॉल्व कर लो। अच्छा दूसरा क्वेश्चन इसने बोल रखा है दो हज़ार उन्नीस की तुलना में प्रतिशत मैक्सिमम किस में रहा, ठीक है, परसेंटेज मैक्सिमम। तो ये आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, कई लोग ना इन्होंने सीधे परसेंटेज मिला दिया होगा, वो गलत होता है, क्योंकि अगर आप बड़ी वैल्यूज़ का बड़ा परसेंटेज निकालोगे तो उनका डिफरेंस ज़्यादा आएगा। जैसे मैं बोलता हूँ ना, इसका पचास परसेंट और इसका पचास परसेंट में डिफरेंस ज़्यादा आएगा, जबकि आप इसका चालीस परसेंट निकालो, इसका बयालीस परसेंट निकालो तो डिफरेंस कम आएगा, क्योंकि पचास पचास वैल्यूज़ में क्या कर रहे हैं हम लोग, बात कर रहे हैं, चार हज़ार है, ये पाँच हज़ार है, तो ये आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना था। तो स्टार्ट करो, देखो ए के लिए जो ऑप्शन है हम सिर्फ वहीं पे चलेंगे ना, ए बी सी और डी को ही देखना है। तो ए का यहाँ पे बीस परसेंट मतलब बीस चौके अस्सी, ठीक है, बीस परसेंट बीस चौके अस्सी, आठ सौ हो जाएगा ए के लिए। यहाँ पे बाईस परसेंट है तो ये बाईस परसेंट कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ। तो कितने का चेंज आ रहा है, तीन सौ का परसेंटेज चेंज वो निकाल लेंगे ना। इसने बोल रखा है कि प्रतिशत परिवर्तन किसमें सबसे ज़्यादा होगा, अधिकतम किसमें होगा, यही तो बोला है। तो परसेंटेज चेंज करना पड़ेगा ना, तो परसेंटेज निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा फिर, कितना चेंज हो रहा है इसमें, तीन सौ बट्टे कितना करना पड़ेगा, आठ सौ, कुछ इस तरीके से ना। तो एक बट्टे आठ साढ़े बारह का मतलब कितना हो जाएगा, बारह तीन छत्तीस, तीन पंचे पंद्रह, सैंतीस दशमलव पाँच, इतना परसेंट का चेंज आ रहा था, ठीक है। वैसे आप लोग क्या करो, बी को, सी को और डी को देख लेना, तो मेरे ख्याल से इसका आंसर पहला ही आ रहा था, ठीक, पहले ही आ रहा था शायद इसका आंसर, आप देख लेना इसको। तो <coughs> थोड़ा सा कैलकुलेटिव लग रहा है इसलिए मैं इसको छोड़ रहा हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो बन जाएगा। उसी तरीके से थर्टी थ्री को भी देख लो, ये बस ऐसे ही बनेगा, बस इसमें कुछ ज़्यादा उस नहीं है। ई में बोल रखे हैं ना कर्मचारियों की संख्या, तो ई में तो आ, कितना ज़्यादा होगा, तो ये चार देखो ट्वेंटी सेवन दोनों में कॉमन आएगा, ट्वेंटी सेवन परसेंट, तो हज़ार, चार हज़ार और पाँच हज़ार का अंतर आ जाएगा हज़ार बट्टे ट्वेंटी सेवन, कंपेरिजन चार हज़ार के साथ होगा, ठीक है, परसेंट इंटू कितना आ जाएगा हंड्रेड। तो इससे ये, क्योंकि दोनों में ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन है, ई में देखो इधर भी ट्वेंटी सेवन परसेंट उधर भी ट्वेंटी सेवन, ऑब्वियसली पाँच हज़ार ज़्यादा होगा तो पाँच हज़ार माइनस चार हज़ार हज़ार आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन परसेंट कॉमन ले लिया, अपॉन कंपेरिजन कम वाले के साथ तो ट्वेंटी सेवन परसेंट का ये, ठीक है। तो हज़ार से चार बार, तो चार से कितनी बार कट जाता है, पच्चीस बार। तो ये चार क्वेश्चन थे इसमें। चौथा भी देख लो, श्रेणियों में कितनी संख्या प्रतिशत वृद्धि में भी एक समान चेंज होता है, मतलब एक समान चेंज होता है। ई और एफ का देख लो, ई और एफ ये बाईस है, ये सत्ताईस है, यहाँ पे कितना इक्कीस सत्ताईस, तो बात नहीं बन रही है, अलग अलग चेंज आ रहे हैं, ठीक है। उसी तरीके से सी और ई में देख लेते हैं, तो सी में दस है, ई में यहाँ पे सत्ताईस है, तो सी में यहाँ पे कितना आ जा रहा है, अ, ग्यारह आ रहा है और यहाँ पे ई में सत्ताईस, तो यहाँ पे भी अलग अलग हो जाएगा क्योंकि सेम होना चाहिए था, रेशियो सेम होना चाहिए, अलग अलग का मतलब ये नहीं है, रेशियो क्या होना चाहिए, जब चेंज हो रहा है ना तो दस ग्यारह भी ये भी दस ग्यारह हो, बाईस इक्कीस है तो ये भी बाईस इक्कीस हो, तो ऐसा नहीं हो पा रहा है, ठीक है। उसी तरीके से आप देखो, अ, सी, सी वाला क्या कह रहा है, ए और सी, तो ए और सी, ए कितना है बीस बाईस, सी कितना है यहाँ पे दस ग्यारह, देखो दस ग्यारह, ठीक है। तो ए और सी सही हो गया क्योंकि ये बीस और कितना होगा बाईस, तो ये सही हो जाएगा। मैं वैसे ए और ई का सोच रहा था ना, तो ई भी वैसे सत्ताईस सत्ताईस ही है, तो वो भी गलत हो जाएगा क्योंकि वो अलग अलग आ रहे हैं। तो सिर्फ डी वाले ऑप्शन में ही क्या बन रहे हैं, रेशियो सही बन रहे हैं, बीस बाईस बीस बाईस, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे, ठीक है। तो इतने ही क्वेश्चन थे इसमें, ठीक है। चार क्वेश्चन दूसरी डी आई के थे, तो दूस-, दूसरी वाली डी आई को अभी नहीं करते, अ, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, ऑलरेडी लगभग चालीस पैंतालीस मिनट हो चुके हैं, ठीक है। आज इतना ही करते हैं, अ, इसमें दो और वीडियोस लेके आएंगे जिसमें मैं म-, लगभग क्या कर दूंगा, इसको कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो कल देखते हैं मेंसुरेशन के और अलजेब्रा के कुछ क्वेश्चन इसमें कर लेंगे, बाकी जो बचता है ट्रिग्नोमेट्री और, अ, मेंसुरेशन, एल्जेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री एंड ज्योमेट्री ना, ट्रिग्नोमेट्री एंड ज्योमेट्री को उसको अलग वीडियो में कर लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, thank you.